आपका कोश्चन है find the square root by division method तो division method से आपको इसको solve करना तो सबसे पहले आपको क्या करना है pair बनाने इसका भी पेर बनाओ तो यहां से पेर हो गया यहां से पेर हो गया अब आपको डिवाइट करना है तो देखो 57 57 से पहले कौन सा perfect square है आपका वह आपको लिखना है तो यहां पर 7 लिखेंगे यहां पर भी 7 लिखेंगे यहां पर आजाएगा 49 तो माइनस किया तो क्या आगया आपका एक फिर 76 को यहां पर लिखो यहां पर देखो 7 है तो प्लस 7 करेंगे तो यह आजाएगा 14 14 के बाद आपको एक नबर लिखना है और यहां पर भी सेम नबर ठीक है तो देखो लास्ट में यहां पर क्या है 6 तो 6 किसका स्क्वेर होता है एक तो होता है आपका 4 इंटू 4 4 स्क्वेर इस 16 एक तो 4 स्क्वेर होता है दूसरा होता है 6 का 6 इंटू 6 इस 36 तो आपके दो नबर्स आपको पता चल गए 4 & 6 तो यह तो आपको 4 डाल ला है या 6 डाल ला है दोने जगे भी तो देखो क्या है यहां पर है 1 तो 4 इंटू 1 इस 4 तो यहां पर तो एट है तो जस्त हाफ उसका डाल गए आप अगर आपने 6 डाला 6 1 जाथ 6 तो डिफ्रेंस कितना हो गया बहुत कम तो 6 डाल के देखते हैं तो यह हो गया 6 और यह हो गया 6 6 6 जा 36 3 कैरी 6 4 जा 24 प्लस 3 इस 27 टू कैरी 6 1 जा 6 प्लस 2 इस 8 तो सेम हो गया 8 76 876 तो आपका स्क्वार रूट इस 76 सेम यहां पर भी करेंगे हम तो देखो क्या है तो फर्स्टी सेवंटी नाइन से पहले कौन सा पर्फेक्ट स्क्वार है वह आपको लिखना है तो एट एट जा 64 तो एट विल कम यह एट विल कम यह यहां पर लिखेंगे 64 माइनस करो तो यह हो गया 5 यह हो गया 1 और यहां पर 2 1 इसको भी नीचे उटाड़ें तो इधर कितना हो गया देखो प्लस 8 करना है अगें तो यहां पर हो गया 68 लास्ट में देखो क्या है 1 तो 1 किसका स्क्वेर होता है दो का एक होता है 1 का स्क्वेर और एक होता है 9 का स्क्वेर इस 81 तो यह तो आपका नंबर इस 1 यह 9 लेकिन इसको कहां पर डालना है आपको तो उसको आपको डालना है यहां पर 16 के बाद यहां पर और यहां पर तो अगर आप वन डाल रहे हैं तो वन इंटू 161 इस 161 ओली छोटा सा नंबर आए रहा है तो आपको क्या करना है 9 डालेंगे तो देखो क्या आ रहा है 9 इधर भी 9 9 9 जा 81 8 करी 9 6 जा 54 प्लस 8 इस 64 54 प्लस 8 इस 62 2 6 करी 9 बन जा 9 प्लस 6 इस 58 तो यह देखो आपका से मार गया तो आपका स्क्वेर मूप चाहो गया 89 ठीक है झाल झाल